Suppose करो, यह concept है, कोई theory नहीं है, Suppose करो, आपके पास एक object है, जिसको आपने यह आपने drop किया, मैंने पूछा कितनी height से drop किया, तो आपने का जी, u is equal to h height से आपने drop कर दिया, मैंने पूछा यहाँ पर hit करते हैं, इसकी velocity क्या होगी, तो किसी ने का अभी काने मेटिस लगाता हूँ मैंने का कैसे, कैता v square minus u square is 2gh, तो velocity की value आईगी under root of 2gh, सही है, बिल्कुल सही है, but actual मैं एक rule समझ लो, हम यह concept सीखने वाले हैं अगले हथे, जिसमें यह सिखाया जाएगा, कि अगर आप किसी भी body को against gravity फैंक दें, या in favor of gravity फैंक दें, उपर फैंक या नीचे फैंकें, air की क sum of potential and kinetic, sum of potential and kinetic, जिसको total energy बोलते हैं, total energy में sum of potential kinetic, इस point पर, इस point पर और इस point पर इनका sum क्या रहेगा हमेशा, सिर्फ यही नहीं, तुम अगर यहां पे लोगे, तो भी इस point पर भी potential and kinetic का sum क्या रहेगा, सिर्फ, यह नहीं change होती है, तो तुम किसी भी point पर चले जाओ, यहां यहाँ ले लो यहाँ ले लो जो मर्जी पॉइंट ले लो जभी बॉडी नीचे गिरेगी total energy हमेशा रहेगी आउगे वह कैसे हो सकता है इस point पर potential maximum है तो कारणेटिक 0 है नीचे आते आते आज़े potential कम होती जारी है लेकिन kinetic बढ़ती जारी है सबसे नीचे kinetic सबसे जादा होगी है potential विको 0 होगी total sum will remain same यह याद रखने है आपको यह कहते हैं इसको लगा के दिखा हो देखो मैं लगा के दिखा रहा हूँ इस point पर अगर मान लो यह मेरा ground है, यह मेरा ground है, तब ground तो मानना पड़ेगा, ground इसलिए मानना पड़ता है क्योंकि हमें potential energy निकाल नहीं होती है, mgh, तो अगर यह एक line मेरा ground है, तो इस point पर potential की value गोलो यहाँ पर क्या होगी, mgh, और kinetic क्या होगी, 0, इस point पर ground पर potential क्या हो जाएगी, 0, kinetic क्या हो जाएगी, half mv square, और मैंने क्या बताया, sum of energy उस point और नीचे के point पर exactly same है, तो आप check कर लो, answer वही आएगा, जो आप kinematics से निकालते थे, छोड़ने वाले है kinematics अब हम, अब हम velocity energy से निकाला करेंगे, कौन लगाएगा, v u plus से, v square minus u square 2s, कोई ना लगाएगा, मैंने को बोला था, kinematics कम use होते है, आगे जाके, energy से एक second में answer आते है, तो देखो तो सही, जरूत क्या है motion की, यह हो तो गया, तो पहला point clear है यहां तक, तो भी same रहेगा, velocity we change हो जाएगी नीचे की, ठीक है, तो पहला point यहां तक clear है, यह note कर सकते हो, और चाहो तो, कर सकते हैं, तो जाएगाуск को जाएगाई जाएगी नीचे है, यह हो तो, तो पहला पॉइंट क्लिए रहां तर वैसे तो मैं हमेशा बोलता हूं कि एक महीना अगला यही तो लगाने है मतलब कोई student ऐसा नहीं है जो यह कह दे non medical medical course के बाद के मेरे कोई लगानी नहीं आई टेर्ड़ 200 questions में लगी कि कम से कम टेर 200 questions में तो मतलब जो नहीं भी जीज़ना चाहता वह भी सीखी जाएगा ठीक है तो मतलब रोज का काम हो जाएगा आपका ये पहली बार यूज किया आज आज के लेक्चर में ही दो तीन बार यूज कर लेंगे तो आप अंदादा लगा सकते हैं ये रोज का काम है अब एक प्रॉब्लम है इसमें इसके अंदर एक student कहता कि सर ठीक है मैं ये बात तो अल्कुल एगरी कर गया ऐसा सही कह रहे हुआ यूज इकल टू जीरो आपने का ठीक है एक ड्रॉब किया मैंने का हां ड्रॉब किया था वो गया था किसी ने आपको question क्या पूछा था मैंने का है एच हाइट दी थी उसने और कहा था एच हाइट पर velocity V निकाल लो तो मैंने यह ground माल लिया था और मैंने जब यह ground माना और मैंने का कि ठीक है समा potential and kinetic यहां निकाल लेना वो सेम है ऐसी किया था मैंने तो उसने मेरे को यह बताया है कि किसी ने आपसे question ठीक नहीं पूछा मैंने का वो कैसे कहता यह ground था ही नहीं मैंने का वो कैसे क्योंकि आपको टॉप तो यहां से गेर के यह फर्श के उपर विलॉस्टी पूच गया तो फिर आपने प्रटेंशन लर्जी है जीरो कैसे लिए यहां पर क्योंकि मेरा क्वेश्चन तो ग्राउंड से होना चाहिए था और तुम अपना क्वेश्चन टॉप फ्लोर पर कर रहे हो तो घड़ पड़ हो गई मैं रहा हाँ तो एक और स्टूड़ेंट आया वो कहता जी मैं तो बेस्टमंट पर मैं घर में वहे pepparmap रहते हैं जहां रहते हैं वही उसका ground है तो मैंने का मैंने भी तो या ग्राउंड ले लिए मिरे यही ground है वो गयता है आप question ऐसे करके दिखाओ अब मैंने ठीक है ऐसे सही तो उसने का ये ground नहीं है ground ये लेकर question same solve करो और बताओ वी क्या होगा तो मैंने का ठीक है एक बात बता ये distance है कितना वो कहता है ये distance है h- मैंने का ठीक है मैं same rule लगाऊंगा मैं rule change ये करूंगा sum of potential and kinetic इस point पर और जहां मुझे velocity निकालनी है वहाँ पर sum of potential and kinetic वहाँ पर same रख देते हैं same rule लगाऊंगा अब मैं value put करता हूँ अब मेरा ground नीचे है अब बोलो potential क्या होगी यहां पर m g h plus h dash total distance h plus h dash और kinetic क्या है zero ठीक हो गया kinetic zero potential यहां पर कितनी है m g h dash और kinetic कितनी है half m v square और जब मैंने इसे equate किया तो आपके पास m g h dash plus half m v square equate कर लिया और जब मैंने इसे open किया m g h dash m g h dash half m v square तो आपने चीज नोट की यह वाली जो energy उसने एक्स्ट्रा करवाई वो तो दोनों में आड हो रही थी इसमें potential increase हुई इसमें भी increase हुई और ultimately क्या हो गई cancel तो कोई फरक ना पड़ता तुम ground जो मर्जी ले लो तुम basement लो तुम first floor लो तुम second floor लो जो मर्जी ground लो तुमारी इच्छ है तो सबसे असान तरीका क्या है सबसे असान तरीका है आपको question में में दो points given होंगे पहला जहां से ball गेरा और तूसरा जहां पर velocity निकालनी है उसके नीचे जितनी मर्जी दुनिया बस जाए तुमने क्या लेना देना तुम्हारा question नहीं खतम है अगर मैं इस room में question solve करूँ और tile के उपर velocity पूछ रहे तो मैंने क्या लेना यार नीचे कितने floor और पड़े हुए हैं तो मैं इसी को ground मानूँगा मैं इसी को ground मानूँगा इसके नीचे का कोई चकर नहीं डालूँगा तो बात समझ में आ रही है तो कोई भी question में दो point given होंगे जहां से ball को गेरा जहां ball गिर रही है जहां गिरी नीचे का point जो होगा उसी पर line खीच के ground मान दिया करो answer आएगा सही आएगा तो जहां मरजी कर सकते हो पर यह साधा better तरीक है समझ में आ रहे हैं यहां तक logic यह point समझ में आ रहे है अगर तुमने यहां velocity निकालनी है न तो तुम यहीं ground मान लो तुम यहां ground मत मान लो तुम अगर यहां velocity निकालनी है हाँ तुम इसे ground मान लो तो जहां नीचे point पर velocity निकालनी है उसी को ground मान के अपना question solve कर दो easy हो जाए वो आपकी इच्छ है, समझ में आ रहे हैं यहां तक, यह है energy conservation और यह assuming यह condition है, air की कोई resistance नहीं है, रास्ते में कोई energy loss नहीं हुआ, तब यह rule लगेगा, नहीं तो rule नहीं लगेगा, without इसमें, ठीक यहां तक